हेलो फ्रेंट्स मिना नाम है परवीन और आप देख रहें धिंग टेक्निकल फ्रेंट्स आप अपने फ्रेंट को जाकि इस इलेटिव को कॉल करते हैं और आपकी सिम का नंबर उसके पास चला जाता है प्रन्तु कहीं बार किसी अन्नोन परसन को आप अगर काल करते हैं उसके पास भी आपका परसन नंबर चला जाता है आप चाहते हैं कि आपका परसन नंबर उसके साथ शेयर ना हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जुरूर देखें क्यांकि इस वीडियो में एक ऐसी एप्लिकेशन के बारें बताने वाला हूं जिसका जूज करने के आपका परसन नंबर क्सी के साथ भी शेयर नहीं होगा अगर आप इसreiben्यों का इस्तेमाल करेंगे उसके पास आपके नंबर की जगा चैनल अगर आप ये लिवली इस एप का इस्तिमाल करते हैं तो आपको कभी ज़्यादा नुपसान हो सकता है वीडिये शुरू करते से पहले अगर आप चैनल पर पहनी पार है तो रेड़ करके सुस्क्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल सुस्क्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप देख पाएं तो चलिए शुरू करते हैं अपनी सिम का नंबर चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और सच बाक्स में टाइप करना है वी फोन जैसे ही आप वी फोन टाइप करेंगे आपके सामने इस तरह की एप नजर आएगी आपको इस एप को इंस्टॉल कर लेना है इंस्टॉल करने के वाद ओपन करना है जैसे ही आप इस एप को ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा आपको जहां पर लोगिन होना पड़ेगा लोगिन होने के लिए आपको सबसे पहले जहां पर आपना नमबर एड़ करना है नमबर एड़ करने के बाद नीचे कॉल का अप्षिन आ रहा है काल के अप्षिन पर क्लिक करना है जैसे काल के अप्षिन पर आप क्लिक करते हैं आपके जहां पर लॉग इन वाला इंटरफेस खुल के आ जाता है सबसे पहले जहां पर लिखा हुआ फोन phone number पर आप क्लिक करेंगे और नीचे phone number का option आ जाएगा उसके बाद नीचे की तरफ India select करना है आपको जैसे open करेंगे जहां पर search करने के बाद आपकी जो भी country है वो आपको search करनी है इंडिया है तो इंडिया पाकिस्तान बंगलादेश कोई भी country जो आपकी country है वो select करनी है select करने के बाद आपको जहां पर अपना mobile number डालना है mobile number डालने के बाद नीचे verification का option है verification call के through करना जाते है SMS के through करना जाते हैं तो मैं SMS के through करने वाला हूँ जैसे ही SMS पर मैंने क्लिक किया तो जहां पर 4 अंकू का OTP मेरे mobile number पर बेजा गया है जहां पर OTP मेंने डाल दिया और उसके बाद कुछ loading लेगा उसके बाद आप जब भी किसी को call करेंगे आपको मैं एक number पर call करके बताता हूं और बहुंपर बताता हूं कि उस number पर कौन सा number शो हुआ है यह सारा process करने के बाद आप किसी को भी call करेंगे आपका person नंबर शेयर नहीं होगा बलकि कोई दूसरा नंबर ही जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और वीडियो को अपने दोस्तू के साथ शेयर प्रत लिए इसी तरह की और भी वीडियों देखना जाते हैं तो आप मेने चैनल को subscribe कर सकते हैं साथ ही बैल आइकन को क्रेस्का करते हैं latest update के लिए मिलते हैं किसी ने वी प्लाव कर दो कर दो दो कर दो सकता है